हेलो फ्रेंड्स, Sumankibagiya में आप सभी का स्वागत है और सभी के लिए प्यार भरा नमस्कार भी है। देखिए आज खूब बड़े बड़े लीव्स वाला मैं प्लांट आपके पास लाई हूँ और जिसको Alocasia कहा जाता है। Alocasia की एक वैरायटी है और इसके देखिए कितने सारे baby plants भी मेरे आ गए हैं और इसलिए मैं इसको रिपॉट करूँगी। ये जो पॉट है ये भी छोटा है, देखिए इस वाले में बड़े पॉट में मैं इसको करूँगी रिपॉट और baby plants को भी सबको अलग कर दूँगी मैं, ताकि मेरे अलग-अलग से और इतने सारे प्लांट्स बन जाएं। तो ये जो पहले बड़ा वाला पॉट था मेरा, मैं इसकी मिट्टी को, सारी मिट्टी को खाली कर रही हूँ और इसमें मैं फिर मिलाऊंगी कंपोस्ट, जो कि मेरे घर की बनी हुई किचन वेस्ट से बनती है जो कंपोस्ट, वो मैं मिलाती हूँ, वो इसमें डालूंगी। देखिए इसमें पहले से ही दो छेद हैं और इनको मैं पत्थर से ढक दूंगी। दो इसलिए हैं क्योंकि बहुत बड़ा कंटेनर है और पॉट जो है बहुत बड़ा है, इसलिए इसमें मैंने दो छेद पहले से ही करे हुए हैं। और ये देखिए ये कंपोस्ट आ गई है छत से और इसको मैं मिलाने वाली हूँ इस सारी मिट्टी में। ये सारी कंपोस्ट किचन वेस्ट से बनी हुई है। मेरे किचन का कोई भी वेस्ट मेरा बाहर नहीं जाता, सब छत पे जाता है, टेरेस पे, और उससे कंपोस्ट बनती है। और इन सबको मिला दूंगी। हाँ, ये भी बता दूँ, जो कंपोस्ट जब बनती है उसका जो पानी नीचे से निकलता है वो भी बहुत प्लांट्स के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो देखिए अब इस तरह से मैं इसमें पत्थर रखने के बाद थोड़ी ये जो मिक्स की हुई है मिट्टी और, अ, कंपोस्ट वाला जो पॉटिंग मिक्स है वो इसमें मैं भर रही हूँ। और इतना ही भरेंगे, थोड़ा ही। देखिए इस तरह से फैला दिया भरने के बाद। और अब मैं इसमें अपना जो प्लांट है वो मुझे छोटे वाले कंटेनर से निकालना पड़ेगा। इसको थोड़ा सा जब भी हम रिपॉट करते हैं किसी प्लांट को तो ध्यान रखिएगा तीन चार दिन पहले तक पानी देना उसको बंद कर दीजिए, ताकि वो आसानी से वो प्लांट जो है उसमें से निकल जाए। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली होगी तो उसका निकलना मुश्किल हो जाएगा। तो देखिए इसको मैंने थोड़ी मिट्टी इसकी आसपास की निकाल रही हूँ पहले मैं, ताकि ये प्लांट जो है वो थोड़ा लूज़ हो जाए। और नीचे देखिए सारे baby plants को भी मुझे बचाना है, बहुत ध्यान से काम करना है। अब ये मिट्टी जब लूज़ हो जाएगी तो मैं इसको, क्योंकि ये प्लांट थोड़ा मतलब, अ, इतना है कि हम इसको इस तरह से भी खींच के निकाल सकते हैं। मैं बहुत हल्के हाथ से इसको खींच रही हूँ, घुमा रही हूँ एक्चुअल में, ताकि ये मिट्टी को छोड़ दे और ये लूज़ हो जाए उसमें से। बहुत अगर ज़्यादा तेज़ी से खींचेंगे तो रूट्स ख़राब हो जाएंगे। देखिए मिट्टी भी सूखी हुई थी इसका पॉटिंग मिक्स, तो ये कितना रूट बाउंड हो गया था और इसके लिए ये पॉट बहुत ही छोटा था। अब और अब मुझे क्या करना है कि ये वाले जो बेबी प्लांट्स हैं, इनको भी बड़े ध्यान से सम, निकाल लेना है। मैं मिट्टी समेत इनको अलग कर रही हूँ, देखिए। मिट्टी आप देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा गीली नहीं है। तो ये मेरा, मैंने सारे बेबी प्लांट्स देखिए, मैं अगर मैं इनको काउंट करती हूँ तो मुझे लग रहा है कि लगभग ये हैं टेन ट्वेल्व मेरे बेबी प्लांट्स आराम से ये देखिए टू थ्री फोर काफ़ी सारे हैं टेन ट्वेल्व तक प्लांट्स मेरे ये बेबी प्लांट्स बन जाएँगे। अब इनको मैं अलग रख लेती हूँ पहले और पहले मैं अपना जो प्लांट है, ये देखिए जो रूट बाउंस रूट्स इसकी कितनी प्यारी रूट्स आ रखी हैं। और इसको मैं अपने बड़े प्लांटर में जिसमें पॉटिंग मिक्स मैंने डाल लिया है, उसमें लगाती हूँ। ओहो, देखिए लगाते वक्त दो छोटे छोटे बेबी प्लांट्स और मिल गए मुझे। मैं इनको भी अलग कर लेती हूँ। देखिए, बड़े आराम से, प्यार से ये दो प्लांट्स, बेबी प्लांट्स और मिल गए मुझे। अब मैं इसको बड़े वाले में इस तरह से ज़्यादा कुछ इसमें कोई बहुत बड़ी repotting करने में बहुत बड़ी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बस आपको देखना है कि जब भी आप रिपॉट करें प्लांट्स को, उसकी रूट्स ख़राब नहीं हो और जिसमें करें पॉटिंग मिक्स ठीक होना चाहिए आपका। और अब मैं इसके ऊपर से सारा जो अपना पॉटिंग मिक्स है, जो ये डाल दिया मैंने और इसको थोड़ा सा दबा दूँगी। इसको स्ट्रेट रखना है, एक हाथ से इस प्लांट को पकड़ के रखना है हमेशा। देखिए तो ये मेरा प्यारा सा Alocasia odora कहते हैं। इसकी जो वैरायटी है, देखिए बहुत सुंदर है। आप इसको इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं और तो और ये बहुत लकी भी माना गया है प्लांट। देखिए मेरा हो गया रिपॉट और मैंने इसको बालकनी के बिल्कुल कॉर्नर में रखा है ताकि ये अंदर से भी बहुत सुंदर लगे और बाहर से भी देखने वाले को दिखे। और अब मेरे जो बेबी प्लांट्स हैं, इनको छोटे छोटे जो मेरे पॉट्स प्लास्टिक के पड़े थे, इनमें जो मेरे पास स्क्वायर जो मेरी बची हुई पड़ी थी वो डाल के मैंने पॉटिंग मिक्स डाल दिया है। और मैं इन सबको रेडी कर रही हूँ ताकि मैं ऐसे प्लांट्स कई रेडी करती रहती हूँ जब मेरे पास कोई आता है या मैं, मुझे गिफ्ट देना होता है ताकि मैं उनको गिफ्ट दे सकूँ। तो देखिए पहले मैंने सब में पॉटिंग मिक्स जो था बचा हुआ वो सारा भर लिया। अब एक फिंगर से छेद करके मैं सारे प्लांट्स जितने बेबी प्लांट्स हैं सब में एक एक लगा रही हूँ। Okay bye, take care.